बिजनेस को छोड़ के आप बिहारी का प्रोडक्ट खरीद सकते हैं।
हाँ।
तो फिर आपका ब्रांड पटना हो या दिल्ली हो या मुंबई हो, आज हम लोगों का वो कॉन्फिडेंस है और वो ऑडियंस बेस है ना कि आज दिल्ली नहीं मुंबई कहीं भी हम लोग स्टोर खोल देना तो वहां पे स्टोर चलेगा।
हम्म। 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 चूंकि मेहनत इन्होंने की है, कम उम्र में एक प्रतिष्ठान खोलना और उसको आगे बढ़ाना, इसके लिए एक छोटा सम्मान news nation, news state Bihar Jharkhand की तरफ से।
ने एक जो संबल दिया है हमारे।
हाँ।
जैसे अफजल जी ने कहा था अभी, afzal furniture के ऑनर ने कहा था कि पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ जब हम कोई काम करते हैं तो हर चीज़ पॉजिटिव लगती है।
हम्म, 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 हम्म। व्यवसाय क्षेत्र को हम और आगे ले जा सकें, इसके लिए आपको बता दें कि कल से लेकर अब तक बहुत सारे लोगों से मेरी बातचीत हुई। यहाँ पर असीमित क्षमताएं हैं, यहाँ पर पानी है, यहाँ का माहौल वैसा है, यहाँ के लोग काफ़ी वाइब्रेंट हैं जो बहुत कुछ करना चाहते हैं, और जिन लोगों ने किया उनको भी आज मंच पर हम बुलाएंगे क्योंकि वो दूसरों के लिए एक सीख हैं। मेरे साथ इस वक्त परवेज आलम साहब, डायरेक्टर afzal furniture से मेरे साथ जुड़ रहे हैं। सर स्वागत है आपका मंच पर, स्वागत है आपका, और जोरदार तालियों के साथ एक बार, क्योंकि यह सफर इतना आसान नहीं था जो वहां से लेकर आज मंच पर हैं सर। और जाहिर सी बात है कि आज समझेंगे कि ये सफर आखिर कैसे शुरू हुआ था, क्या सोच थी, और इन सब के अलावा आज एक बड़ा ब्रांड बन चुके हैं पूरे बिहार के भीतर, हर, हर शहर में फ्रेंचाइजी है, तो वो सपने क्या थे और लोगों से क्या कहना चाहते हैं। परवेज आलम साहब स्वागत है आपका, और जोरदार तालियां एक बार फिर से हो जाए। आपके फ्रेंचाइजी को लेकर लोगों में बड़ा कौतूहल होता है, चाहे वो शादी का मसला हो, चाहे घर डेकोरेशन का मसला हो, चाहे दूसरे जगहों का हो, आपने अपने पूरे इस, अ, वेंचर को ब्रांड बना दिया है। कैसे ये सफल हो पाया, कैसे ये सफर शुरू हुआ, और अगर लोग आपसे उम्मीद करते हैं तो वो किन चीजों को लेकर आपके पास आए, आपके वेंचर के पास जाएं या आपके, अ, इस संस्थान के पास जाएं?
देखिए, पहले क्या होता था कि बिहार में और बिहार के बाहर जब भी farnichar लेना होता है तो हम लोगों के माइंड में क्या आता है कि जिनके जेब में बहुत सारा पैसा है तो उनके लिए बहुत बड़े-बड़े शोरूम खुले हुए हैं, उनको पैसे की टेंशन है नहीं, तो वो किसी शोरूम में जाके फिर खरीद लेते हैं।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन एक जो आम आदमी होता है ना, जिसको बजट में हर चीज़ चाहिए, हर चीज़ बजट में लेना चाहता है, तो वैसे कंडीशन में होता क्या था कि लोग क्योंकि बजट में farnichar लेना है तो उनके लिए ऑप्शन ज़्यादा नहीं था, तो लोग मेला में चले गए, कहीं और ले लिए, जहां ना प्रोडक्ट की श्योरिटी है, ना गारंटी वारंटी की श्योरिटी है, ना सर्विस की श्योरिटी है, ना दुकान की श्योरिटी है कि अगले दो महीने में दुकान वहां दिखेगा कि नहीं दिखेगा।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम लोगों का सपना यही था कि एक आम आदमी भी अच्छे प्राइस पे, अच्छी सर्विस के साथ, अच्छे शॉप से सामान परचेज कर सके और ऑथेंटिक प्राइस में।
हम्म। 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 हम्म।
और आपको जान के खुशी होगा कि हमारे यहाँ बिहार में जब शादियाँ होती है तो उनको, बच्चे की जब शादियाँ होती है तो उनको गिफ्ट, जो पेरेंट्स होते हैं farnichar वगैरह गिफ्ट करते हैं, तो बहुत महंगे महंगे farnichar, हमारे पास भी हर तरह के farnichar है, प्रीमियम है, अफोर्डेबल है, हर तरीके के है।
हम्म। हम्म। जी, बिल्कुल। जी।
लेकिन जब भी बड़े शोरूम की बात आती है ना तो हमारे यहाँ के लोग शोरूम देख के चले ये मेरे लायक का नहीं है।
हाँ।
लेकिन मेरा सपना था कि बिहार का एक मजदूर भी बड़े शोरूम में सामान खरीदे।
हाँ। हाँ। हाँ।
इसके लिए हम लोगों ने शादी का farnichar सिर्फ सिर्फ चौंतीस हजार पांच सौ में लॉन्च किया, जिसमें हम लोगों ने एक डबल बेड बॉक्स चौंतीस हजार पांच सौ में एक आम आदमी, एक गरीब मजदूर इंसान भी शादी का पूरा farnichar सेट खरीद सकता है और अपने सिस्टर की शादी में, अपने बेटी की शादी में गिफ्ट कर सकता है।
हाँ। कितने? चौंतीस हजार पांच सौ में। हाँ। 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 हम्म।
और उसको जो टेंशन था कि सामान देंगे तो कहीं मेरी बदनामी हो जाएगी, अच्छा सामान नहीं है, अच्छी क्वालिटी नहीं है, अच्छा आफ्टर सेल सर्विस नहीं है, तो वो सारी चीजें हम लोगों ने दिया।
हम्म। हम्म। नहीं, आपकी उम्र देखकर लगता नहीं कि जाहिर सी बात है कि अगर जहां पे आप लोग, आप इस वक्त खड़े हैं उसको लेकर बहुत समय लगा। इतनी कम उम्र में ये आइडिया आया कहाँ से? मैंने कहा ना कि चेन सिस्टम का आइडिया हमने साउथ में जब घूमने जाते हैं वहाँ पे छोटे-छोटे चेन्स बनाकर पूरे स्टेट में उन्होंने ऑपरेट किया है। और अगर मुजफ्फरपुर से ये शुरुआत होती है और इसके बाद पूरे बिहार में आप लोग चेनिंग सिस्टम के जरिए कनेक्ट हो जाते हैं, ये आइडिया कहाँ से मिला? कैसे इस व्यवसाय में आए आप लोग?
देखिए, बहुत सारे लोग होते क्या है कि वो बाय चॉइस बिजनेसमैन बनते हैं, लेकिन मैं बाय चांस बिजनेसमैन था।
जी। हम्म।
हुआ क्या कि मेरे फादर जो थे, तो मैं जब चौदह साल का था उसी समय मेरे फादर का डेथ हो गया।
हम्म।
तो मेरे फादर का जो काम था वो गांव घर में जाते थे, लकड़ी के ठेकेदारी करके लकड़ी लाके अपने मिल में लाके चीर के बेचते थे, तो वो उनका व्यवसाय था।
हम्म। हम्म।
लेकिन चूंकि चौदह साल का मैं था और उसी उम्र में मेरे फादर का डेथ हो गया था, तो उस टाइम पे मैं जब गांव में जाता था ना, प्रेडिक्ट करता था ये पेड़ कितने का है, तो दस हजार का पेड़ अब मैं खरीद लेता था बीस हजार में।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस चक्कर में क्या हुआ, दो तीन साल में मेरे को बहुत ज्यादा नुकसान हो गया।
हम्म।
मेरे फादर चार पांच सात लाख रुपए कमा के जो पूंजी रखे हुए थे वो सारा हम लोगों ने डुबा लिया।
हम्म। हम्म।
तो अब मेरी तीन बहन थी, एक भाई थे, परिवार को चलाने के लिए सबसे बड़े हम थे, तो खाना पीना रहना सहना उसके लिए तो पैसे चाहिए ना, तो कुछ तो करना था जीवन में जिससे अपना परिवार चलता।
हम्म। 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 हम्म।
तो परिवार को चलाने के लिए नया बिजनेस करते तो पैसा चाहिए था, लेकिन अब इसी लकड़ी के व्यापार में हम लोग पहले से थे, तो कुछ लोगों से हम लोगों की जान पहचान थी, तो हम लोगों ने उधारी पे चार पांच बेड लेके आया और वहां से बेचना शुरू किया।
हम्म। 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 हम्म।
और जब ग्राहक आए ना, तो ग्राहक हमसे सामान परचेज किए और उन्होंने कहा कि भैया आपने सामान जो दिया ही है, लेकिन जो आपने बात दिया, व्यवहार दिया, देखिए हमारे यहाँ बिहार में एक चीज बहुत फेमस है, हर काम में चलता है, सामान लेट पहुंचे चलता है, डिफेक्टिव पहुंचे चलता है, मतलब हर चीज में चलता है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी।
तो मैंने ये माइंडसेट अपना बना लिया था कि मैं आज छोटा काम कर रहा हूं, लेकिन ये चलता है वाला एटीट्यूड मैं अपना नहीं रखूंगा।
हाँ। हाँ।
अपना एटीट्यूड ब्रांड बड़ा नहीं होगा, लेकिन एटीट्यूड बड़ा होगा कि हमको सर्विस जो है ब्रांड से कम नहीं देना है, क्योंकि एक दिन हमको कंपीट बड़े ब्रांड से करना है।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो उस दिन मैंने सोच लिया था, और जब वो सर्विस मैंने छोटे से झोपड़ी में भी लोगों को दिया ना, तो लोगों ने वो एक्सेप्ट किया और एक्सेप्ट करके लोगों ने फीडबैक दिया कि भैया आपने जो सामान दिया ना और जो बात व्यवहार दिया, तो मेरे को ये समझ में आ गया।
हाँ। हाँ।
लोग सामान खरीदने आते थे, साथ में दुआ भी दे के जाते थे कि भैया सामान तो दिया है लेकिन इतना अच्छा व्यवहार दिया, आप सौ मतलब लंबा जिए, काम करे, बड़ा काम करे।
हम्म। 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 हम्म।
तो मेरे को समझ में आ गया कि सामान के साथ आप लोगों का अगर व्यवहार अच्छा देते हैं ना, तो आपका धंधा चलता नहीं, दौड़ता है।
हम्म। ये पॉजिटिव एटीट्यूड है।
और बिहार में हर युवा को ये रखना होगा, उद्योग की तरफ, उद्यमिता की तरफ, एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ अगर जाएंगे तभी जाकर बिहार को हम आगे बढ़ा पाएंगे।
बिल्कुल।
बिहार के किन किन शहरों में आपकी चेन है?
अभी हमारी जो शोरूम है, हम लोग अभी मुजफ्फरपुर और पटना में हमारी शोरूम है।
हम्म। हम्म।
हम लोगों का बहुत सारा रिसर्च चल रहा है और भी लोकेशंस के लिए, बहुत सारी फ्रेंचाइजी की इंक्वायरी है, लेकिन हम लोग सर्विस इंडस्ट्री में है, क्योंकि farnichar एक बड़ा प्रोडक्ट होता है, लोगों के घर पर डिलीवर करना, तो उसमें क्या होता है कि आपको सामान पहुंचे, उसमें सर्विस की बहुत बड़ी रोल होती है।
हम्म। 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 हम्म।
तो हम लोग थोड़ा सा स्लो चल रहे हैं कि लोगों को सर्विस अच्छा दे, क्योंकि सर्विस नहीं मिला तो फिर आप भले ही पचास जगह खोल लिए, लेकिन सर्विस अच्छा नहीं है तो एक दिन में आप नीचे चले आएंगे।
हम्म। जी। हम्म।
तो हमारा फोकस बहुत बड़ा है, हम लोग कुछ बड़ा क्रिएट करना चाह रहे हैं, इसलिए हम टाइम लेके धीरे धीरे पहले बिहार के टॉप सिटीज में बेस्ट सर्विस देके अपने घर में ये प्रूव कर दे हम लोग कि नहीं भैया, बिहार का लड़का भी और बिहार का ब्रांड भी इंडिया में एक दिन नाम कर सकता है और बिहार का नाम गर्व से ऊपर रोशन कर सकता है।
हम्म। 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 हाँ। बिहार के लड़के, तालियां इस पर, हिंदुस्तान में छाने को तैयार हैं। बिहार से बाहर भी जाने का इरादा है? बाहर।
बिल्कुल बिल्कुल, हमारा जो प्लान है और हमारे ब्रांड का टैगलाइन भी है, असली अफोर्डेबल ब्रांड ऑफ बिहार।
हाँ। हाँ।
तो हमारा सपना है, आज क्या है ना, मैं जब जाता हूँ दिल्ली मुंबई, तो लोगों को ये लगता है अच्छा बिहारी ब्रांड, नहीं भैया अच्छा नहीं होगा, क्वालिटी अच्छा नहीं होगा, सर्विस अच्छा नहीं होगा, ये नहीं होगा।
हाँ। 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 हाँ।
लेकिन मेरा सपना है कि मेरा ब्रांड के जरिए एक दिन लोगों को ये मैसेज जाए कि नहीं भैया, बिहारी ब्रांड भी बिजनेस करता है और ऐसा सर्विस देता है कि इसको फेंक करके आप बड़े-बड़े बिजनेस को छोड़ के आप बिहारी का प्रोडक्ट खरीद सकते हैं।
हाँ। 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 हम्म। ये बात सही है और ये जुनून वाकई में हमारी भी शुभकामनाएं कि बहुत आगे आपका वेंचर जाए, आपके बहुत सारे शोरूम्स हिंदुस्तान के अलग-अलग हिस्सों में हो। ये बताइए, महंगाई के दौर में आपने कहा पैंतीस हज़ार पाँच सौ से शुरुआत होती है, हर गरीब इंसान भी खरीद सकता है। पैंतीस हज़ार पाँच सौ कहने में बड़ा छोटा अमाउंट लगता है, लेकिन गरीब परिवार के लिए ये भी बड़ा होता है, क्योंकि बेटी की शादी हो या कुछ हो तो उसके लिए बहुत खर्चे बढ़ जाते हैं। तो ये जो अब तक लोगों का रुझान या रिस्पांस मिला है, क्या लगता है आपको कि ईजिली ये मिल जाता है या इसमें भी लोग सफ़र करते हैं? इसको लेकर भी आपको कुछ पॉलिसी बनानी पड़ेगी?
नहीं देखिए, हमारे यहाँ चौंतीस हज़ार पाँच सौ के farnichar सेट है, तो एवरेज अगर हमारा बिलिंग होता है ना, देखिए जब आपकी ब्रांडिंग होती है तो हर लोग ऐसा नहीं है कि सस्ते farnichar ही खरीदते हैं, बहुत सारे लोग अपने बजट के अकॉर्डिंग farnichar खरीदते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
तो हमारा जो एवरेज बिलिंग होता है, अगर 20 बिलिंग होता है तो 5 बिलिंग चौंतीस पाँच सौ का सेट का रहता है, लेकिन 15 बिलिंग जो होता है प्रीमियम farnichar सेट्स के होते हैं।
हम्म। हम्म।
तो असल जो हमारा प्रॉफिट होता है वो प्रीमियम farnichar सेट के ऊपर होता है।
हम्म। हम्म।
चौंतीस हजार पाँच सौ का जो farnichar सेट हम लोगों ने बनाया था वो सिर्फ हमारा समाज को एक बैग था कि आप लोगों ने हमको इतना कुछ दिया, एक रोड पर खड़े आदमी को आपने एक ब्रांड बनाया, तो मेरा भी दायित्व बनता है कि समाज के उस लोगों को जो शोरूम में माल नहीं खरीद सकते वो लोग भी शोरूम में खरीदे, इसलिए हम लोगों ने चौंतीस हजार पाँच सौ में farnichar सेट बनाया।
हम्म। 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 हम्म।
सरकारी सिस्टम से कोई उम्मीद है आपको? सहयोग की उम्मीद आप लोग चाहते हैं? क्योंकि अगर सपने बड़े हैं तो बिना सरकारी सहयोग के संभव भी नहीं है। सरकार का सपोर्ट चाहिए, बाद में जाकर भारत सरकार का सपोर्ट चाहिए, मंत्री का सपोर्ट चाहिए, क्योंकि एक रास्ता बन सके। उसको लेकर कोई अभी तक आप लोगों ने उम्मीद की आपने, या कोई सहयोग मिला?
देखिए, आज तक मैं सिर्फ खुदा में बिलीव करता हूं, ईश्वर अल्लाह में बिलीव करता हूं।
हम्म।
कल मेरे पास एक रुपया नहीं था तो ईश्वर अल्लाह ने आज यहां पहुंचा दिया ना, तो कल वही ईश्वर अल्लाह मुझे वहां पहुंचा देगा।
हम्म। हम्म।
मैं खुद पे और ईश्वर पे बिलीव करता हूं और काम करने पे बिलीव करता हूं।
हम्म। हम्म।
बाकी बात रहा कॉपरेशन की, तो आज तक जो भी हम लोगों ने किया है अपने एंड से किया है, और काम में हम लोग इतना मसरूफ रहते हैं ना कि कभी इधर उधर की चीजों में, कभी पॉलिटिक्स में, कभी ये चीजों में, क्योंकि आप समझ रहे हैं कि एक रोड पे खड़े लड़के को ब्रांड बनाना है, कितना दिन रात मेहनत करना पड़ता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो पॉलिटिक्स से मैं बहुत ज्यादा दूर रहना चाहता हूं, क्योंकि पॉलिटिक्स के लायक मैं अपने आप को नहीं समझता हूं।
हम्म। हम्म।
तो मैं पॉलिटिक्स से बहुत दूर रहता हूं और बिजनेस करना चाहता हूं, रियल बिजनेस करना चाहता हूं।
हम्म। हम्म।
और बस यही है कि मैं
कितना टर्नओवर है अभी आपका? कितने लोगों को आपके यहाँ, आपके, अ, शोरूम्स वगैरह में पूरे चेन में रोजगार अभी आपने दिया है? ये भी एक तरफ से आत्मनिर्भर बनाने की तरफ एक कदम भी है, लोगों को नौकरी देने की तरफ कदम है।
अभी हम लोगों ने बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। आपको जान के खुशी होगी कि जो लड़का एक दिन खाने खाने को मोहताज था, आज हमारी कंपनी में लगभग 200 लोग काम करते हैं।
हाँ। हम्म। जी, तालियां। 200 लोगों को रोजगार अगर मिला है तो ये बड़ी बात है। जी।
और आज जो हमारी कंपनी का टर्नओवर है अराउंड 10 करोड़ के आसपास होगा, तो हमारी अकाउंट की टीम है वो देखेगी, लेकिन हम आपको अप्रॉक्स बता दिए हैं।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो हम लोगों ने जो सफर की शुरुआत की थी तो उस दिन जेब में 500 रुपया था और एक आदमी साथ में था।
हम्म। हम्म।
तो आज हम लोग यहाँ पे पहुंचे हैं तो जेब में कुछ पैसे हैं और साथ में 200 लोगों की दुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और आपको एक किस्सा सुनाना चाहेंगे, आपको दिल को छू जाएगा।
हम्म।
आज से कुछ दिन पहले मेरा एक स्टाफ आया मेरे पास, वो बोला कि भैया मेरी वाइफ जो है ना वो आपके लिए प्रे कर रही थी, मतलब होता है ना कि पूजा कर रही थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं कहा मेरे के लिए क्यों पूजा कर रही थी?
हम्म। हम्म।
तो वो पूजा कर रही थी कि आप जीवन में बहुत आगे बढ़े।
हम्म।
तो मैंने उनको बोला कि भाई मैं जीवन में आगे बढ़ूंगा उससे तुम्हारा क्या फायदा होगा, तो उनका क्या फायदा होगा?
हम्म। हम्म।
तो वो बोलती है कि भैया वो इसलिए प्रार्थना कर रही थी कि आप जब जीवन में आगे बढ़ेंगे तभी तो हम आगे बढ़ेंगे।
हम्म।
तो आज मुझे जो है ना पर्सनली बहुत ज्यादा जो है ना, अब पहले क्या था कि मेरा सिर्फ इंडिविजुअल था कि मेरे को अपने लिए कुछ करना है, जीवन में अपना परिवार चलाना है, लेकिन अब क्या है ना 200 लोगों का परिवार मेरे साथ जुड़ा है और उन लोगों की अपेक्षाएं जुड़ी है कि ये कुछ करेगा और अपने साथ हमको जोड़ा है तो हमको भी कहीं लेके जाएगा।
हम्म। जी। हम्म। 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 जोरदार तालियां। ये सोच, मैंने कहा ना बार-बार कि अगर ये सोच किसी नए जनरेशन के युवा में ये दिखती है तो उसका परिणाम ये होता है कि आने वाले वक्त में वो बिहार में एक पहचान के तौर पर भी उभर सकते हैं। इतनी कम उम्र में अगर 200 लोगों को रोजगार देना, कई अभी शोरूम अलग-अलग शहरों में इस वक्त मौजूद है। इसके अलावा सपने अगर ऐसे हैं कि हिंदुस्तान के भी अलग शहरों में ये नाम बनाना है, तो इसके लिए आप लोगों के भी समर्थन और सहयोग जो आज तालियों के जरिए मिल रही है, उत्साहवर्धन की जरूरत है। तो तालियां लगातार बजाते रहिए आप लोग, जो लग रहा है आपको कि हाँ वाकई में इन्होंने अचीव किया है। अगले 10 साल का टारगेट आपका क्या है?
देखिए अगले 10 साल का, देखिए मैं छोटे सपने सोच देखने में बिलीव नहीं करता, क्योंकि सपने देखने में कोई पैसा तो लगता नहीं है।
हम्म हम्म
तो हमारा प्लान है कि अगले 10 साल में कम से कम 500 करोड़ की अपनी बिजनेस को बनाना, लेकिन 500 करोड़ का बिजनेस बनाना, लेकिन कहना बहुत आसान होता है, कोई भी चीजें कहना बहुत आसान होता है, लेकिन उसके पीछे बहुत सारी एनर्जी, एफर्ट, टाइम, बहुत सारी चीजें लगती है, और वो सारा चीज देने के लिए हम तैयार हैं।
जी 500 करोड़ का। जी। हम्म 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 बिहार में वो माहौल मिलता है कि आपको लगता है कि 500 करोड़ का वेंचर सेट हो जाएगा?
देखिए बिहार में बहुत अपॉर्चुनिटीज है। मेरा ऐसा माइंडसेट होता है, अगर मैं गलत हूं तो आप सही मेरे को कर सकते हैं, कि सबसे बड़ा जो गैप होता है ना, अपॉर्चुनिटी सबसे बड़ा वहां होता है।
हम्म हम्म हम्म
तो बिहार आज आप जब पटना में जाएंगे ना तो आपको नजर आएगा, क्योंकि पटना में
हम्म अच्छा, एक सेकंड, मैं आपको लगातार इस पे कंटिन्यू करूंगा। मेरे साथ तारकिशोर जी इस वक्त इस प्रांगण में मौजूद हैं, पूर्व उप मुख्यमंत्री। सर स्वागत है आपका। और बिल्कुल परवेज भाई आप कंटिन्यू करिए। वाकई में 500 करोड़ का वेंचर, और मैंने जैसे पूछा कि ये कंटिन्यू, ये क्या बिहार के अंदर ये एटमॉस्फेयर आपको मिलता है?
देखिए अभी जैसा कि मैं बता रहा था आपको, अगर मैं गलत होऊंगा तो आप मेरे को सही कीजिएगा, जहां सबसे बड़ा गैप होता है ना वही सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी होती है।
हम्म जी।
तो आज आप बिहार के पटना में जब जाएंगे तो आप हर 10 दिन पे जाएंगे तो आपको पूरा चेंज नजर आएगा, लगेगा कि पटना पूरा चेंज ही हो गया।
जी।
तो इतनी तेजी से बिहार ग्रो कर रहा है।
जी। हम्म
इस ग्रो, ग्रोइंग फेज में जो पार्ट बनेगा उसका डेफिनेटली उसको बेनिफिट होगा।
हम्म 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 जाहिर सी बात है कि इसका फायदा, कोई यूनिक चीज आपके यहाँ फेमस है आपके, आपके आ, मतलब वेंचर में, जिसको लेकर लोग ज्यादा पसंद करते हैं, कुछ ऐसा मटेरियल आपके यहाँ का या कुछ ऐसी जो मैन्युफैक्चर आप करते हैं कि वो लोगों को ज्यादा पसंद हो?
देखिए हमारे यहाँ दो चीज़ फेमस है, एक तो शादी का जो 34,500 में हम लोग farnichar सेट दे देते हैं, दूसरा चीज़ क्या है कि हम लोगों की वुडन प्रोडक्ट के लिए फेमस है कि जो सागवान शीशम के Beds आते हैं वो हमारे यहाँ मिल जाते हैं अफोर्डेबल प्राइस पे।
हाँ। जी। हम्म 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 नए उद्योग, नए बच्चों के लिए क्या कहना चाहेंगे जो आपकी तरह बनना चाहते हैं, जो बड़े सपने देखते हैं, बड़ी उड़ान भरना चाहते हैं, उनके लिए क्या कहेंगे आप?
देखिए जितने भी बिहार के युवा है जो अभी हमको लाइव tv पे देख रहे हैं, होता क्या है ना कि हम लोग जो है ना, जैसे कि हमको देखे या किसी बड़ी सेलिब्रिटी को देखे, ये तो होता क्या है कि तुरंत मोटिवेट हो जाते हैं और हमको ऐसा लगता है ना कि इस बंदे ने कभी जीरो से शुरुआत ही नहीं किया होगा।
हाँ। हम्म। जी। हम्म।
हम ये भूल जाते हैं कि आज अगर रिलायंस कंपनी भी बना है तो कभी उसकी शुरुआत हुई होगी, और आपको रिलायंस बनाना है तो आपको भी शुरुआत करना पड़ेगा।
जी। हम्म। जी।
तो हम जब भी जितने भी हमारे यंगस्टर भाई है उनसे मिलते हैं ना, तो उनको जल्दी है भैया शुरुआत शुरुआत नहीं करना है, ये सब छोड़ो, मेरे को सीधे वहां पहुंचना है।
जी। हाँ।
तो भैया आपको वहां पहुंचना है तो पहले शुरुआत करना पड़ेगा।
जी। हाँ।
तो जितने भी मेरे युवा भाई है कुछ करना चाहते हैं, तो मैं अपने एक्सपीरियंस से कुछ चीजें बताना चाहूंगा।
हाँ।
सबसे पहली चीज कि आपको शुरुआत बहुत छोटे से करना पड़ेगा, और जो आप शुरुआत करेंगे तो साल दो चार साल चीजें जो है ना वो आपके फेवर में नहीं चलती है, वो चलती नहीं है।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप कोई भी बिजनेस करना चाहते हैं तो बड़ी चीजें एक बार ना करें, क्योंकि आप बड़ी चीजें करेंगे ना तो एक बार आपका डूब जाएगा, जिंदगी में दोबारा करने का आप सोचेंगे नहीं।
हम्म। हम्म।
आप छोटा शुरुआत करें, पचास हजार से लाख रुपए शुरुआत करें कि आप डूब जाए ना तब भी आपको हिम्मत हो और आपको एक्सपीरियंस हो जाए कि आपको बेचने का, बात करने का लोगों से एक्सपीरियंस हो जाए और आपका हिम्मत नहीं टूटे कि इतना ज्यादा आप खर्च कर लिए कि दोबारा बिजनेस में आए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ज्यादातर होता क्या है कि लोगों को देख के इंप्रेस हो जाते हैं और इतना बड़ा स्टेप हो ले, इतनी बड़ी चीजें कर लेते हैं ना कि जीवन में इतना धड़ाम से गिरते हैं ना कि फिर जीवन में उठने का वो सोचते ही नहीं है।
हम्म। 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 नहीं, यही तो डर होता है ना। आपने कह तो दिया क्योंकि आप उस सफलता की तरफ बढ़ रहे हैं, लेकिन युवाओं को डर लगता है कि भाई अगर हमने शुरू भी कर लिया, आजकल रोजगार मिलता नहीं है, नौकरियां मिलती नहीं हैं, पढ़ लिख के भी लोग कुछ ना कुछ करने की कोशिश करते हैं, तो वो असफलता का डर ही तो कदम आगे नहीं बढ़ाने देता है।
देखिए, डर की सबसे बड़ी चीज है ना, वो एक प्रचार देता है डर के आगे जीत है। डर को भगाना है तो आपको फे-, उसको फेस करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
आपको जिस चीज का डर है उस चीज को आपको करना ही पड़ेगा, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है।
हम्म। हम्म।
हम लोग भी अभी अपनी फ्रेंचाइजी ओपन कर रहे थे, पटना में इतने बड़े बड़े ब्रांड, इतनी बड़ी बड़ी शोरूम, लाखों लोग आए, कहे भैया तू पागल हो गया है क्या, क्यों जिंदगी भर में दस बीस लाख रुपए कमा के रखा है वो भी डुबाने के लिए लगा हुआ है, पटना में जा रहा है, टिक पाएगा तुम?
हम्म। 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 हम्म।
फिर भी हम लोगों ने हिम्मत किया।
बड़े मार्केट में घुसने में चुनौतियां कैसी थी? अभी तो इससे भी आगे चुनौतियां बड़ी होंगी।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ।
तो जब हम लोग पटना गए तो फिर तो हम लोगों को भी था कि पटना में अब इतने बड़े बड़े शोरूम, उसके आगे ये गांव का छोटा सा लड़का और छोटा सा ब्रांड टिक पाएगा या नहीं टिक पाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन वास्तव में आपने ग्राउंड पे काम किया होता है ना और लोग आपके फेवर में होते हैं ना, तो फिर आपका ब्रांड पटना हो या दिल्ली हो या मुंबई हो, आज हम लोगों का वो कॉन्फिडेंस है और वो ऑडियंस बेस है ना कि आज दिल्ली नहीं मुंबई कहीं भी हम लोग स्टोर खोल देना तो वहां पे स्टोर चलेगा।
हम्म। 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 हम्म।
आपको जान के खुशी होगा, पटना में तीन महीने के अंदर में हम लोग का जो पुराना स्टोर था उससे ज्यादा सेल हम लोगों ने पटना में किया।
हम्म। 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 हम्म।
तो अगर हम लोग भी यही सोचते रहते कि भैया पटना में इतने बड़े बड़े शोरूम है, ये सेड वाले शोरूम में कौन आएगा, बहुत सारे लोग हमारे पास आए कहे कि भैया बिना एसी के शोरूम चलता है क्या?
हम्म। हम्म।
तो हमारा शोरूम में कोई एसी नहीं होता है।
हम्म।
हम लोग एक बाजार की मार्केट की तरह शोरूम बनाए, अपना फोकस क्लियर होता है, भैया लोगों को क्वालिटी प्रोडक्ट देना है, अच्छी सर्विस देना है, अफोर्डेबल प्राइस पे देना है, और उसके लिए जो करना पड़े वो मैं करूंगा।
हम्म।
मेरे को शोरूम में एसी नहीं लगाना पड़ेगा मैं नहीं लगाऊंगा, लोगों को सस्ता प्रोडक्ट देना है।
हम्म। हम्म।
तो इसके लिए हम लोगों ने किया। तो लोगों ने कहा कि भैया ये पटना में चलेगा क्या, बिना एसी, एसी के शोरूम चलता है क्या, आप पटना में आके क्या कर लेंगे, नहीं टिक पाएंगे, आपने जो जिंदगी भर में कमाया है वो भी डूब जाएगा।
जी।
फिर भी हम लोगों ने हिम्मत किया।
हम्म।
मेरे पास जो इन्वेस्टमेंट था सो, उसके बाद मैंने कुछ कर्ज लेके अपना शोरूम डाला और दो तीन महीने में हम लोगों को इतना अच्छा फीडबैक मिला कि आज हम लोग इतने कॉन्फिडेंस है कि दो साल अपना पटना में शोरूम नहीं चलता है, फिर भी हम लोग वहां पे स्टे करेंगे।
जी बिल्कुल।
ठीक है सर, बिल्कुल धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। मैं उम्मीद करता हूं कि यह सफ़र आपका बहुत आगे हो। अभी 200 लोगों को आपने रोजगार दिया, आने वाले वक्त में 2000, उससे भी ज़्यादा ये संख्या बढ़े और ये आपके जो जितने भी वेंचर्स में अभी चेन है या जितने शोरूम है वो पूरे हिंदुस्तान में जाएं। इन शुभकामनाओं के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, आपने समय दिया हमें।
धन्यवाद।
और अब एक बार फिर से चूंकि मेहनत इन्होंने की है, कम उम्र में एक प्रतिष्ठान खोलना और उसको आगे बढ़ाना, इसके लिए एक छोटा सम्मान news nation news state Bihar Jharkhand की तरफ से। और अब इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाएंगे। इसमें अब राजनीति की बातें होंगी, साथ-साथ प्रदेश के विकास की बातें होंगी और इन सब से इतर समझने की कोशिश करेंगे कि मौजूदा परिस्थितियों में 2024 और 2025 का सिनेरियो क्या बनने वाला है, उसको लेकर लेकर मुजफ्फरपुर की धरती आखिर यहां से क्या संदेश जाएगा। मेरे साथ कुछ देर में मंच पर मौजूद होंगे पूर्व उप मुख्यमंत्री तारकिशोर जी, साथ ही साथ मेरे साथ दरअसल मेडिकल क्षेत्र से भी जुड़े लोग मौजूद रहेंगे।